Hair oil लगा लिया, hair mask लगा लिया, आपने कहा था अनियन जूस लगाइए, अनियन जूस भी लगा लिया, लेकिन स्टिल हमारी हेयर लेंथ उतनी ही है और हमारा hair fall भी कंट्रोल नहीं हुआ। अगर आप भी कोई ऐसे जन है जिनको hair mask और hair oil लगाकर कोई भी बेनिफिट नहीं मिल रहा है तो ट्रस्ट मी आज का जो वीडियो है वो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक ऐसा Biotin powder जो ना केवल आपकी हेयर लेंथ को बड़ा करेगा, बट अगर आपको ब्रिटल नेल्स की प्रॉब्लम है, ब्रिटल हेयर की प्रॉब्लम है, आपका hair fall कंट्रोल नहीं हो रहा, वो हर तरह की प्रॉब्लम्स को इंटरनली हील करने की कोशिश करेगा। Hello to my beautiful YouTube family. Welcome back to my YouTube channel and thank you so very much for watching Doctorwingardium. I hope you all are doing awesome and enjoying this winter season. तो मेरे ही एक बहुत प्यारे से सब्सक्राइबर ने एक कमेंट किया मेरे एक वीडियो पे कि मैम आपकी खुद की भी हेयर लेंथ तो इतनी ही है जो आपने मतलब hair mask मैंने उसमें बताया था। तो अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं तो आपको शायद आप लोगों को पता होगा कि मेरी hair length like last year इधर थी, शोल्डर लेंथ। मैंने कभी भी अपने बाल बड़े नहीं किए, मेरे मोस्ट ऑफ द टाइम छोटे बाल रहे हैं due to my college routine and all that. मैं कभी लंबे बाल नहीं कर पाई। ऑलमोस्ट मेरी लेंथ जितनी अभी है इतने ही मेरे बाल हमेशा से रहे हैं, लाइक इससे पहले इतनी ही लेंथ मेरी गई है, उससे लंबे मैंने कभी बाल नहीं किए। लेकिन उसके बाद लास्ट ईयर जब मेरे बाल थोड़े ख़राब होने लगे, then I I am thinking about my hair, और मैंने उसके बाद अपने लिए hair mask एंड ये सब चीज़ें ट्राई करने की कोशिश करी और मुझे जेन्युइनली बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले, इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर कर पा रही हूँ। अगर मेरे बाल ऑलरेडी लंबे होते तो मैं आपको क्या ही बताती। लाइक समटाइम्स क्या होता है, कई लोगों के ऑलरेडी लंबे बाल होते हैं, वो जेनेटिक होते हैं। सेकेंडली कई लोगों ने बचपन से ही बाल नहीं काटे होते तो उनके बाल तो लंबे होंगे ही। लेकिन मैंने अपनी पूरी लाइफ, अभी तक की लाइफ में अपने बालों के साथ बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट किया है। मैंने हेयर कलर करवाया, मैंने कभी भी बाल लंबे नहीं होने दिए, मैं हर तीन महीने में बाल शोल्डर लेंथ करवाती थी। अभी लास्ट ईयर से मुझे थोड़ा ऐसा हुआ कि मुझे बाल लंबे चाहिए, उसके बाद से मैंने अपनी हेयर लेंथ अचीव करना शुरू किया, तो तब से मेरे बाल इतने लंबे हुए हैं। इसमें भी मैं हर थ्री मंथ्स में हल्का हल्का हेयर कट लेती हूँ, लाइक uh, बिल्कुल नीचे से uh, ट्रिमिंग करवाती हूँ, क्योंकि uh, हर तीन महीने में हमें ट्रिमिंग करवाना ज़रूरी है, तो हर तीन महीने में मेरा इतना बाल जाता ही है। सो ओके, तो अगर आप कोई भी ऐसे इंसान हैं जो अपने लिए हेयर लेंथ अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं तो मेक श्योर कि आपका दिमाग पहले से प्रिपेयर हो कि हेयर लेंथ अचीव करना कोई एक रात का गेम नहीं है। लाइक like आपने एक रात तेल लगाया या आपने कोई hair mask लगाया रात को और सुबह तक आपके बाल रपुंजल जैसे हो जाएंगे, इसको दिमाग से बिल्कुल निकाल दीजिए, because this is not possible at all. तो आपको पहले ही अपने दिमाग में प्रिपेयर रहना होगा कि आपको एटलीस्ट सिक्स मंथ्स लगेंगे अपनी hair hair length अचीव करने में, और अगर आप बहुत ज़्यादा लंबे बाल चाहते हैं तो आपको वन ईयर भी लग सकता है, वो भी तब अगर आप प्रॉपर न्यूट्रिशन अपने बालों को, अपने बॉडी को इंटरनली दे रहे हैं। बिकॉज अगर आप इंटरनली वीक है, आपको न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज हैं, तो आपको हेयर लेंथ अचीव करना इस नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाएगा। बिकॉज एक्सटर्नल एप्लीकेशन से क्या होगा जब आपकी इंटरनली बॉडी सही नहीं होगी, राइट right? तो चलिए आज बनाते हैं कुछ ऐसा जिसके बारे में आप 110% डेफिनेटली जानते होंगे, विच इज़ Biotin powder. आपने बहुत सारे एड्स देखे होंगे कि ये वाला Biotin powder ले लीजिए, आपकी हेयर लेंथ बढ़ जाएगी, ये वाली बायोटिन गमीज खा लीजिए, आपके नेल्स ब्रिटल होना कम हो जाएंगे, आपके बालों की लेंथ बढ़ जाएगी। तो ऐसी ऐसी एड्स आपने बहुत ज़्यादा देखी होगी। एंड ट्रस्ट मी, मैंने भी लास्ट ईयर अपने लिए एच के वाइटल्स का एक ऑलमोस्ट 500 ग्राम का 675 रुपीज़ शायद मैंने दिए थे, और मैंने 500 ग्राम्स का एक बॉक्स अपने लिए लिया था Biotin powder का। जब मैंने उसके इंग्रेडिएंट्स पढ़े and that time I was like कि ये सब चीज़ें तो इतनी बेसिक है, हमारे पास घर पे होती है, हम घर पर बना सकते हैं। सो, अभी रिसेंटली मैं अपने लिए Biotin powder प्रिपेयर कर रही थी, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपके साथ भी शेयर करूं, बिकॉज बहुत सारे लोग ऐसे थे कि हमें रिजल्ट्स नहीं मिल रहे। तो चलिए वीडियो को पूरा एंड तक ढंग से देखिएगा अगर आपको थोड़ी सी पॉजिटिविटी चाहिए, बिकॉज अगर आप हेयर लेंथ अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं तो you have to be patient so much, because मैं भी sometimes I lose my patience and I was like कि नहीं मुझे नहीं चाहिए लंबे बाल, मुझे बाल कटवाने हैं। तो you have to be patient with your hair length. And आपको अगर ज़्यादा लंबे बाल नहीं भी हो रहे, आप अपना पेशेंस भी लूज़ कर रहे हैं, तो भी बालों का हेल्दी होना, ब्यूटीफुल दिखना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आपके बाल इतने से और इतने गंदे से हो रहे हैं, स्प्लिट एंड्स है, ड्राई है, फ्रिजी है, वो अच्छा नहीं लगेगा। तो ये सब चीज़ें आप उसके लिए भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको हेयर लेंथ चाहिए उसी के लिए आपका हेयर टेक्सचर अच्छा होना चाहिए। तो ज़्यादा बात करके टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और मेक श्योर जब भी आप अपने लिए कोई भी सप्लीमेंट लेते हैं, कोई भी लाइक कोई भी खाने और एप्लीकेशन वाला कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं, मेरी एक आई गेस अच्छी आदत है कि मैं हमेशा इंग्रेडिएंट्स पढ़ती हूँ, तो आप भी मेक श्योर आप इंग्रेडिएंट्स पढ़ें। जिनके बारे में आपको नहीं पता है उनके बारे में आप थोड़ा सा पूरा मतलब लाइक गूगल कर ले। उससे क्या होता है, आपको पता होता है कि आप अपनी बॉडी में क्या इन्फ्यूज़ कर रहे हैं और आपको ये लेना भी चाहिए, आपकी हेल्थ के लिए अच्छा भी है या नहीं। तो चलिए बातें ख़त्म करते हैं और स्टार्ट करते हैं कि आपको ये Biotin powder बनाना कैसे है। First of all let me tell you कि what is biotin. Biotin B seven एक विटामिन होता है जिसको बायोटिन कहते हैं। एंड बायोटिन हमारी बॉडी में zinc, vitamin E, calcium, iron, potassium, like जितने भी असेंशियल न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी को चाहिए होते हैं ना, उन सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन है। ये सारी तरह के न्यूट्रिशन, हमारा न्यूट्रिशनल deficiency जो हमारी बॉडी में होती है उनको कंट्रोल करता है और हमारी बॉडी को न्यूट्रिशन देता है। सेकेंडली, बायोटिन हमारी बॉडी में keratin प्रोडक्शन करता है। बालों के लिए चाहिए होता है ना keratin, जो हम पार्लर में जाके करवाते हैं, उसकी प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है और हमारी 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 follicle growth को इम्प्रूव करता है। जब follicle growth इम्प्रूव होगी तो बालों को लंबा होने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो लेट्स स्टार्ट कि बनाना कैसे है। इस पाउडर को बनाने के लिए आपको चाहिए flax seeds, chia seeds, pumpkin seeds, sunflower seeds and अगर आपके पास एलमंड्स, अगर आप कंफर्टेबल है, लाइक कि अगर थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट आप करना चाहते हैं तो आप इसमें एलमंड भी डाल सकते हैं। पीनट्स तो आपको डालने ही डालने हैं। मैंने इसमें सिर्फ पीनट्स और flax seed, chia seeds, sunflower seeds और बस ये पांच चीज़ें ही ली है। मैंने इसमें एलमंड्स नहीं डाले हैं। अगर आपके पास है तो आप एलमंड्स और वॉलनट्स भी इसमें डाल सकते हैं। आपको ये सारे पांच, ये पांच जो चीज़ें हैं आपको ये हाफ हाफ ले लेनी है। इसको एक नॉर्मल क्लीन पैन में आपको ड्राई रोस्ट करना है और उसके बाद आपको इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। कर लिया, उसके बाद आपको इसको रख लेना है अपने पास बनाकर और आपको डेली सुबह एक स्पून, शाम को एक स्पून लेना है। आप क्या कर सकते हैं, एक स्पून ले सकते हैं, उसके बाद आप पीछे से पानी पी लीजिए और ये इजीली आप की बॉडी में चला गया। और जो भी न्यूट्रिशन आपको deficiency है, जिस वजह से आपके बाल ब्रिटल हो रहे हैं, आपके नेल्स ब्रिटल हो रहे हैं, hair growth नहीं हो रही है, आपने बहुत सारे hair oil ट्राई कर लिए फिर भी आपके बाल फ्रीजी एंड डल रहते हैं, तो ये आपको अपने बॉडी में इन्फ्यूज़ करना है, क्योंकि माइट बी पॉसिबल कि आपको न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज हो। और अगर आपको ये सारे प्रोडक्ट्स अपने लिए चाहिए, this cost me I guess 288 या 300 समथिंग रुपीज़। तो ये मैंने हाफ हाफ बॉटल्स यूज़ की है, पूरी नहीं यूज़ की है अभी, ये सेकेंड टाइम और बनेगा। तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप यहाँ से ये सेम सीड्स अपने लिए मंगवा सकते हैं और इस तरह से अपने लिए Biotin powder प्रिपेयर कर सकते हैं। सेकेंड चीज़, ये सिर्फ आपके बालों और स्किन के लिए नहीं है, ये आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशनल चीज़ें हैं। जो लाइक होता है ना, आप लेते हैं सप्लीमेंट्स लेते हैं विटामिन डी के, calcium के, iron के, समटाइम्स हो जाता है हमें deficiency हो जाती है, तो आप क्या करते हैं ये सारी चीज़ें मेडिकेशन के उसमें लेते हैं। तो आप ये बना लीजिए अपने लिए और आप ये भी ले सकते हैं। आई एम not saying अगर किसी को बहुत ज़्यादा deficiency हो गई तो वो मेडिसिन लेना बंद कर दें, नो, आप लेकिन ये भी साथ के साथ ले। तो I guess that's it for today. See you in my next video. Till then stay safe, stay healthy. और कोई भी डाउट हो तो you can tell me in the comment section. अगर आपको कमेंट सेक्शन में थोड़ा हेजिटेशन होता है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे भी आकर मुझसे शेयर कर सकते हैं। एंड किसी भी तरह का कमेंट है, लाइक आपको बुरा लग रहा है, आपको ग्रोथ नहीं मिल रही, आप किसी भी तरह का कमेंट यहाँ पर कर सकते हैं, because ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप सोचते हैं ना, क्योंकि मुझे पता है कि बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो क्रिटिसाइज लिटरली करेंगे। लाइक होता है ना, कई लोग बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, कुछ एक यूट्यूबर्स कुछ एक ऐसी चीज़ें भी दिखा देते हैं जिसको करने के बाद लिटरली कोई रिजल्ट्स नहीं मिलते, एंड उसके बाद इंसान ऐसे होता है कि यार ये भी ऐसे ही बोल रहे हैं। तो you have to be little patient, be patient and do it as I as am I saying, because I am also doing it for myself.
तो आपको कोई भी नेगेटिविटी अपने सराउंडिंग नहीं लानी है, आपको ये कंटिन्यू अपने लिए करना है और आपको ये कंटिन्यू अगर आप डेली लाइफ में आप ये सब लोग ले सकते हैं। लाइक ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ बालों के लिए, तो आप पूरी फैमिली को खिला सकते हैं, ठीक है। So I guess that's it for today's video. I guess बहुत ज़्यादा कन्विंसिंग आज हो गया एंड आई होप कि अगर मैंने पांच लोगों को भी इस चीज़ को लेने के लिए कन्विंस किया होगा ना, तो वो पांच लोग आज अगर मेरे चैनल पे है तो मुझे लगता है वो आगे भी मेरे साथ रहेंगे। तो that's it for today's video. See you in my next video. Till then stay safe, stay healthy, share this with your friends and family. See you in my next video. Till then stay safe, stay healthy, bye bye.